नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नया फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के टाइटल और थंबनेल पर आपने बिल्कुल सही पढ़ा। इस वीडियो के अंदर मैं भारत के अंदर WhatsApp कंप्लीटली बंद होने वाला है इसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों रिसेंटली आप डिफरेंट न्यूज़पेपर हो सकते हैं या डिफरेंट आर्टिकल के अंदर पढ़ सकते हैं कि WhatsApp भारत के अंदर बंद होने वाला है। क्या ये फेक न्यूज़ है? सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, फाइनली ये फेक न्यूज़ नहीं है। WhatsApp सच में अपने ऑपरेशंस को भारत के अंदर कंप्लीटली बंद कर सकते हैं। तो अचानक क्या कुछ चीज़ हो गया जिसकी वजह से WhatsApp भारत के अंदर बंद होने वाला है? देखिए, ऑलरेडी चाइना जैसे कंट्री के अंदर WhatsApp जैसे कंपनी अपने सर्विसेज को नहीं देते। चाइना का खुद का WhatsApp है, लेकिन भारत के अंदर अचानक क्यों WhatsApp एप्लीकेशन बंद होने वाला है, जहां पर भारत के अंदर जो यूजर बेस है वो दुनिया के किसी भी देश से सबसे ज़्यादा यूजर बेस भारत के अंदर है, लेकिन अचानक क्या कुछ चीज़ हो गया जिसकी वजह से भारत के अंदर WhatsApp बंद होने वाला है। चलिए इस वीडियो को शुरू करता हूँ। इस वीडियो के अंदर क्या कुछ चीज़ हुआ है पूरा डिटेल्स यहाँ पर बता देता हूँ। देखिए, WhatsApp कंपनी की अगर मैं बात करता हूं तो उसका पेरेंट कंपनी जो है वो मेटा मेटा पेरेंट कंपनी है। उनका तीन प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है कि WhatsApp, इंस्टाग्राम और फेसबुक। पहले इसका पेरेंट कंपनी फेसबुक था, लेकिन फेसबुक का नाम चेंज करके मेटा कर दिया गया। अभी मेटा का तीन सब्सिडरी ब्रांड है, फेसबुक, इंस्टाग्राम और WhatsApp. और WhatsApp भारत के लोगों के अंदर इसी कारण से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है क्योंकि WhatsApp के अंदर एक काम होते हैं जिसका नाम है एंड टू एंड एनक्रिप्शन। यानी अगर आप किसी के साथ बातचीत करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आप अपने दोस्त के साथ WhatsApp के ऊपर बातचीत कर रहे हैं, आपने कोई मैसेज यहाँ पर टाइप किया, वो मैसेज इंस्टेंटली एनक्रिप्टेड फॉर्मेट के ऊपर चले जाते हैं और उसके पास डिलीवर हो जाते हैं और उनके फ़ोन पर जाकर वो मेल डिक्रिप्ट होते हैं। और बीच में अगर कोई मैसेज को पढ़ना चाहते हैं तो वो पढ़ नहीं पाएंगे क्योंकि वो कंप्लीटली एनक्रिप्टेड ऑप्शन के अंदर रहते हैं और इसी कारण से कहा जाता है कि ये एंड टू एंड एनक्रिप्शन के ऊपर काम करते हैं। लेकिन दो हज़ार इक्कीस साल के अंदर भारत सरकार की तरफ से एक I T नियम को लागू किया गया था, एक रूल को यहाँ पर लागू किया गया था जहां पर बताया गया था कि अगर गवर्नमेंट चाहे किसी का भी पर्सनल डेटा को ट्राइब करना तो वो यहाँ पर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई अगर WhatsApp के अंदर कुछ मैसेज यहाँ पर भेज रहा है, अगर गवर्नमेंट चाहे कि वो क्या मैसेज यहाँ पर भेज रहा है वो मैसेज को पता लगाना तो वो कर सकते हैं। तो इस तरीके का रूल्स एंड रेगुलेशंस गवर्नमेंट की तरफ से लाया गया। लेकिन WhatsApp तो काम करते हैं एंड टू एंड एनक्रिप्शन के ऊपर, WhatsApp खुद भी कोई भी मैसेज को सेव करके नहीं रखते। तो इसी कारण से मेटा कंपनी की तरफ से, मतलब WhatsApp का जो पेरेंट कंपनी है मेटा, उनकी तरफ से दिल्ली हाईकोर्ट के ऊपर चैलेंज किया गया था गवर्नमेंट के ये पर्टिकुलर रूल्स एंड रेगुलेशंस के ऊपर, जिसका राय यहाँ पर निकल के आया है। दोस्तों WhatsApp के मदद से ये जो पर्टिकुलर केस है ये लड़ रहा था तेजस करिया जो लॉयर है, उन्होंने यहाँ पर WhatsApp की तरफ से ये पर्टिकुलर केस को लड़ा। और जब उनको पूछा गया क्या WhatsApp दुनिया के किसी भी देश के अंदर किसी भी टाइप ऑफ मैसेज को सेव करके नहीं रखता, तो उनकी तरफ से डायरेक्टली यहाँ पर बताया गया है कि दुनिया के अंदर WhatsApp जहां पर भी अपने सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं वहां पर एंड टू एंड एनक्रिप्शन के ऊपर काम करते हैं। जब उनसे और पूछा गया क्या साउथ अमेरिका की जो कंट्री है उसके अंदर भी WhatsApp सिमिलर रूल को फॉलो करते हैं, तो उनकी तरफ से यह भी बताया गया कि सिर्फ साउथ अमेरिका नहीं, दुनिया के जहां पर भी WhatsApp काम करते हैं वहां पर end to end encryption service को यूज करते हैं। और ये WhatsApp का प्राइमरी रूल्स एंड रेगुलेशन है कि वो एंड टू एंड एनक्रिप्शन के ऊपर ही काम करेंगे। अगर भारत के अंदर वो अपने सर्विसेज को अगर प्रोवाइड करते हैं और इसके लिए सरकार की वजह से अगर उन्हें एंड टू एंड एन्क्रिप्शन को तोड़ना पड़े तो वो भारत के अंदर अपने ऑपरेशंस को नहीं चलाएंगे। भारत के अंदर बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर के अंदर भी आपको मिल जाएंगे, जो एप्लीकेशन के अंदर आपको एंड टू एंड एन्क्रिप्शन देखने के लिए नहीं मिलते। तो अगर कस्टमर चाहे वो सारे एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन WhatsApp भारत के अंदर अपने ऑपरेशंस को बंद कर देंगे अगर उन्हें एंड टू एंड एन्क्रिप्शन को तोड़ना पड़े, क्योंकि WhatsApp के ऊपर लोग भरोसा करते हैं अपने एंड टू एंड एन्क्रिप्शन के ऊपर। अगर भारत सरकार के प्रेशर पर आकर अगर WhatsApp अपने एंड टू एंड एन्क्रिप्शन को तोड़ देते हैं तो दुनिया के अंदर जहां पर भी WhatsApp अपने सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं उस जगह के जो सरकार है वो भी चाहेंगे कि एंड टू एंड एन्क्रिप्शन को तोड़ा जाए, क्योंकि देखिए भारत के अंदर बहुत ज़्यादा फेक न्यूज़ काफ़ी जल्दी यहाँ पर फैल जाते हैं, WhatsApp की मदद से तो ज़्यादा फैलते हैं। तो गवर्नमेंट ये चाहते हैं कि वो जो फेक न्यूज़ जो यहाँ पर फैला रहा है, मतलब जो प्राइमरी सोर्स है उसे हम पकड़ नहीं पा रहे। WhatsApp के एंड टू एंड एन्क्रिप्शन की वजह से जो primary source of fake news है उसे हम पकड़ नहीं पा रहे। और अगर WhatsApp अपने एंड टू एंड एन्क्रिप्शन को तोड़ देते हैं, मतलब जो कस्टमर का मैसेज है वो अगर WhatsApp अपने सर्वर के ऊपर सेव करके रखते हैं, तो उस जगह के अंदर गवर्नमेंट को ये डिटेक्ट करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएंगे कि कौन यहाँ पर रूल तोड़ रहा है और कौन यहाँ पर फेक न्यूज़ को फैला रहा है। लेकिन यहाँ पर मेटा की तरफ से क्लियरली बता दिया गया कि अगर उन्हें एंड टू एंड एन्क्रिप्शन को तोड़ना पड़े तो वो मेनली भारत के अंदर अपने सर्विसेज को कंप्लीटली बंद कर देंगे। तो यहाँ पर देखने वाली बात है क्या गवर्नमेंट WhatsApp के ये पर्टिकुलर रूल को मानेंगे या नहीं मानेंगे। अगर नहीं मानते तो WhatsApp अपने सर्विसेज को भारत के अंदर कंप्लीटली बंद कर सकते हैं। आपको क्या लगते हैं, क्या सच में WhatsApp को भारत के अंदर अपने सर्विसेज को बंद कर देना चाहिए या क्या सरकार जो यहाँ पर बता रहे हैं उसे मान लेना चाहिए? अगर एंड टू एंड एन्क्रिप्शन खत्म हो जाते हैं जो सरकार यहाँ पर चाहते हैं, अगर एंड टू एंड एन्क्रिप्शन नहीं रहते तो आपके WhatsApp के सिक्योरिटी बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। आप WhatsApp के साथ किसके साथ क्या कुछ बातचीत कर रहे हैं, हो सकते हैं कि अपने दोस्त के साथ बातचीत कर रहे हैं, अपने गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के साथ बातचीत कर रहे हैं, वो हर एक चीज़ सरकार यहाँ पर चाहे तो देख सकते हैं। क्या आप ये चाहते हैं या WhatsApp का जो एंड टू एंड एन्क्रिप्शन अभी के टाइम के अंदर चल रहा है क्या वही रहने देना चाहते हैं? आपका ऑनेस्ट ओपिनियन आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके बता सकते हैं। यही सर अपडेट्स हमारे पास निकल कर आया था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।